Armaan Malik की फैमिली आए दिन किसी न किसी वजह से चर्चा में बनी हुई है। कभी उनके फैमिली विवाद की वजह से तो कभी payal Malik के बच्चों की वजह से। और अभी तो Armaan Malik और payal Malik पे कई संदिग्ध आरोप भी लगे हैं। सूत्रों के मुताबिक जो यह Armaan Malik है, ये कई तरह के क्रिमिनल गतिविधियों में शामिल है और इस पर 11 साल की लड़की के रेप का भी मुकदमा चला आ रहा है, जो अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। साथ ही payal Malik भी इन सारी गतिविधियों में शामिल हैं और यह बात भी निकल कर आ रही है कि payal Malik का नाम रियल में सुरेश है, पायल नहीं। और जैसा payal Malik ने अपने कई ब्लॉग में बताया है कि वह एक बैंक में काम करती थी, मगर सच यह है कि वह किसी बैंक में नहीं बल्कि बार में काम करती थी। यह अपने आप में हम सबको चौंका रही है यह खबर। एक बात और सूत्रों से निकलकर सामने आ रही है कि payal Malik, जिसे हम Armaan Malik की फर्स्ट वाइफ समझते थे, वह उनकी फर्स्ट वाइफ नहीं है, बल्कि सुमित्रा जो दो बच्चों की मां है और अरमान की पहली बीवी सुमित्रा है, जिन्होंने मीडिया में आकर ये सारी बातों का खुलासा किया। और पायल से मिलने से पहले अरमान की शादी सुमित्रा से हो चुकी थी। कहीं ना कहीं Armaan Malik के ब्लॉग को व्यूज़ और इतनी सफलता payal Malik की वजह से ही मिलती थी और व्यूअर्स की सहानुभूति भी payal Malik के साथ होती थी। मगर यह सब जानने के बाद payal Malik के लिए भी सहानुभूति कहीं ना कहीं व्यूअर्स के बीच ख़त्म होती जा रही है। आगे यह देखना है कि यह फैमिली जो इतने क्राइम और एलिगेशन से घिरे हैं, वो क्या इन्फ्लुएंसर कहलाने के लायक भी हैं या नहीं।